किसान भाइयों, अभी हम जिस प्रणाली की बात कर रहे हैं, समेकित कृषि प्रणाली का ये पूरा सिस्टम बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर के परिसर का है। तो चलिए अब हम इसके प्रभारी डॉक्टर हुदा जी से संपर्क करते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये प्रणाली समेकित क्यों है।
इस प्रणाली के अंतर्गत कृषि के कम से कम दो घटक और उससे अधिक घटकों का समायोजन हम इस प्रकार करते हैं कि एक के समायोजन से दूसरे की लागत में कमी आए, उत्पादकता में वृद्धि हो और साथ ही सालों भर इससे आमदनी हो, किसानों के जीवन स्तर में सुधार आए।
जी।
इसीलिए इस प्रणाली को समेकित कृषि प्रणाली कहते हैं।
समेकित कृषि प्रणाली की बात किसान भाइयों डॉक्टर साहब ने बड़ी आसानी से की, लेकिन हम ये भी जानना चाहेंगे डॉक्टर साहब आपसे कि ये प्रणाली फ़ायदा कारक कैसे हो सकता है और सिलसिलेवार तरीके से क्या मतलब?
इसका मतलब ये है कि जैसे हम अभी हम मछली पालन का कार्य कर रहे हैं, उसके साथ साथ हम लोग बत्तख पालन का कार्य कर रहे हैं।
जी। हम्म,
बत्तख हमारी पानियों को ऑक्सीजन प्रदान करता है जब वो तैरता है, साथ में जो वो अपनी बीट करती है उससे हमारे जो पानी के स्तर में फाइटोप्लैंक्टन्स एवं जू प्लैंक्टन्स का निर्माण होता है, जिससे हमारे मछलियों के भोजन के रूप में काम आता है।
हम्म, हम्म, हम्म,
इसके अतिरिक्त आप गौर किए होंगे कि यहाँ पर हमने मुर्गी को भी समायोजित किया है अपनी प्रणाली में, उसके बीट सीधे सीधे हमारी मछलियों के भोजन के रूप में इस्तेमाल होता है और कम से कम मछली के 20 प्रतिशत भोजन को वो रिप्लेस करता है।
हम्म, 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 हम्म,
इसीलिए ये इसका समायोजन किसानों के हित में काफ़ी फ़ायदेमंद है और इससे जो है किसानों को अतिरिक्त आमदनी होती है।
हम्म। अमरूद के भी पेड़ यहाँ पर लगाए जाते हैं और पपीता भी मैं देख रही हूँ, तो क्या कैसे कनेक्शन है इसका?
मूल रूप से समेकित कृषि प्रणाली किसानों के लिए इसलिए विकसित की जाती है कि घर में ही किसानों को उसकी ज़रूरत की सारी उत्पादों को मिले। फल के रूप में वो यहाँ से केला का सेवन कर सकते हैं, अमरूद का सेवन करते हैं, मछली उनको यहीं पर उपलब्ध हो जाती है, अंडे उपलब्ध हो जाते हैं, साथ में मुर्गे का मीट भी उपलब्ध हो जाता है। और इसके अलावा एक किसान कभी इतनी कमाई हो जाती है कि एक किसान इसको खा नहीं सकता, तो जाहिर सी बात है कि वो बाज़ार में इसको बेचकर उससे आमदनी मुनाफा कमाते हैं और वो मार्केट से कुछ पैसे उनको अतिरिक्त मिल जाती है और सालों भर इस प्रणाली के अंतर्गत दो परिवार सालों भर इसमें काम कर सकता है।
मुनाफा कमा सकते। तो सिलसिलेवार तरह की जो ये समेकित प्रणाली को जो इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है, मैं कहूँगी, तो उसमें सबसे पहला जो अगर हम लगाते हैं तो सबसे पहला क्या बेनिफिट मिलता है हम लोगों को?
देखिए, किस, किसानों को ध्यान में रखना चाहिए कि समेकित कृषि प्रणाली में किसान सबसे पहले उत्पादों का चयन अपने अनुरूप करें, वो मार्केट में उसकी बिक्री क्या है उसके अनुरूप करें, उनके पास उनका आमदनी का स्रोत क्या है उस पर ये करें, उस इलाके का सोशल स्ट्रक्चर और रिलीजियस टैबूज़ क्या है, इन सब बातों को ध्यान में रखकर किसान अपने उत्पादों का इस प्रणाली के अंतर्गत उपयोग करें।
बिल्कुल। यानी आपके बाज़ार की डिमांड क्या है, क्या मांग है, कौन से उत्पाद आप बाज़ार तक ले जाएंगे तो आपको अधिक से अधिक फ़ायदा होगा, ये सारी बातें आपको ध्यान में रखनी चाहिए।